हेलो आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है अनकेडमी के नीट उजी के स्प्लेटफॉर्म पे और यहां पर हम अपने सारे चैप्टर्स को रिवाइस कर रहे हैं क्वेस्टिन्स के थूँ और अभी तक हमने जो रिवीजन्स किये हैं उन रिवीजन्स में सौलेड स्टेट करा दिया अप लोगों को बाकी 11th की जित्ती फिजिकल केमिस्ट्री थी वो अल्मूस्ट हो ही गई थी अभी चल रहा था सर्फेस केमिस्ट्री तो आज हम लोग सफेस केमिस्ट्री भी खतम कर तक आते आते हैं हम लोग काफी easy हो चुके होते हैं क्योंकि already इतने questions कर चुके हैं कि अब सारा सवाल आपको आसानी लगेगा ठीक है तो आज हम लोग यह finish कर देंगे और जो लोग नए आया रहे हैं उनको मैं बता दूँ कि यहां पर हम लोग revision करते हैं ठीक है हर chapter का कम से कम 100- किसी किसी chapter के 200 questions भी हम लोग यहां पर discuss कर लेते हैं उस discussion के दौरान जो भी बीच में conceptual चीज़ें आती हैं उनको मैं revise करा देता हूँ एक problem solving approach का discussion हो जाता है so overall it's a very good revision series it's a very good practice series तो आप लोग अगर अभी नए आ रहे हैं तो please इस series को जरूर follow कीजिए ठीक है तो और पूरे series के दौरान मेरा यही मकसद होगा कि आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा question मतलब chemistry के subject की अगर हम बात करें तो यहां मैं कोशिश करूँगा कि आपको 3,000-3,500 questions का एक अच्छा pool देके ऐसा बना दिया जाए कि अगर कोई उस 35 questions के थूरू चला जाए तो उसका NEET में कोई question छूट रहना आपाए ठीक है मतलब 90% से ज्यादा correct करके आएगो ठीक है तो obviously अभी तक हम जित्ता भी chapter की हैं आप लोगों ने अगर practice की होगी तो आपने पाया होगा कि it is going to be very useful for everyone है ना so let's crack it आज हम लोग surface chemistry का aims by q discuss करेंगे आज का lecture स्टार्ट करने से पहले कुछ एक important बात है और उन important बातों में सबसे पहले चीज आती है मेरा introduction जो लोग अभी इस channel पे नहीं आ रहे हैं उनको मैं बता दू मेरा नाम शुम्र शृवास्त्वा है और मैंने अपनी post graduation कर रखी है पनारसिंदु उनिवर्सिटी से और इसके साथ ही साथ मैंने All India Rank 22 secure की थी CSIR NET के examination में ठीक है और पिछले सास से जादा सालों से आप लोगों को मैं पढ़ा रहा हूं ठीक है अब बढ़ते हैं आगे हम लोग ठीक है अब आगे बढ़ते हैं हम लोग अरे यार जो लोग नए अगे आ रहे हैं उनको मैं बता दूँ आप इस समय अनकेडमी से जुड़ चुके हैं इस इंडिया बेस्ट ओनलाइन लर्निंग प्लेटवर्म ठीक है अगर आप अपनी तैयारी को और भी बहतर बनाना चाहते हैं तो सब्सक्रिप्शन के लिए जाए प्लस सब्सक्रिप्शन के लिए जाए और मेरा कोड शुब्सक्रिप्शन करना ना भूलिए इससे आपको 10% डिसकाउंट के लेगा ठीक है तो उम्मीद करता हूं सारे लोग आ चुके हैं और हां और यह जो भी चीज मैं पढ़ाऊंगा इसका आपको पीडियाफ का चिंता करने क जरूरत नहीं है यह आपको मेरे टेलिग्राम लिंक पर मिल जाएगा तो शुरू करते हैं आज का फाइनल शीट ऑफ सर्फेस केमेस्ट्री और कोशिश करेंगे जितनी जल्दी खतम हो जाए क्योंकि मैंने बताया था सर्फेस केमेस्ट्री देखा जाए तो क्या है क्या है इक है एक अपर मैंने बताया ना कि यह सब चीजें का वोस्पोन होनी होंगी पता चल जाएगा अभी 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 नहीं पोस्पोन हुआ है बस जब तक नोटिस नहीं आ जाता इन सब चीजों का टेंशन क्यों लेगत आपता चलेगा तो उसको मानके चलना अभी यह म करते हैं Holy purple of cassius ठीक है इफ the collateral solution अब तुम लोगत यह जादा प्रक्ल आइज वर्पल आफ कैसी स्का कोलाईडल सेलुसेंटा है यह म 흥े एम्ज 2 फू थाॉजलouch फार फुराइज से थिजटा सब्सया एक्षर्छिएय। नाइन का क्वेश्यन है गल्दी बताओ यार गोल्ड होता ठीक है यह जाते है तो गोल्ड होता है गोल्ड होता है milk is a colloidal solution in which milk क्या होता है milk is emulsion milk is an emulsion और emulsion क्या होता है TP और DM दोनों ही क्या होते है liquid होते है ठीक है so milk is a colloidal solution जिसमें क्या होता है liquid dispersed in liquid ठीक है liquid dispersed in liquid यह होगा A option A option will be the correct one because milk is an emulsion और emulsion जो होता है liquid in liquid system होता है ठीक है liquid in liquid अगर आप disperse करते हैं तो उसको हम क्या कहते है emulsion कहते है समझा गया सबको milk कैसा है liquid in liquid है ठीक है fat in water अगर बोलते है अगर बोला जाए तो fat in emulsion भी तो तरीके का होता है यह कैसा है fat in water या फिर कह लो oil in water milk is fat in water oil in water yes yes रेशिगा the colloid is तो भाईया urea क्या है true solution है cane sugar क्या है true solution है NACL का solution क्या है true solution है क्यों बोलते है क्यों क्यों क्योंकि यह सब particle size 1 nanometer से smaller होते है ठीक है blood क्या होता है colloid होता है यह तो सब लोग जानते है तो C B option will be the correct one ठीक है बढ़ते हैं आगे कहीं doubt आएगा तो पूछ लेना यह देखो इस तरीके का question हम लोगो ने किया था चाहे 2014 या 15 किसी में तो NEET वाले में पूछा गया था यह किता मूमेंट ऑफ कोलाइडल पार्टिकल्स अंडर अपलाइड इलेक्रिक फिल्ड नोन इस इलेक्ट्रोफोरिस ठीक है इलेक्रोफोरिस मूमेंट ऑफ कटायन मैं कन्फ्यूज हो जा रहा हूँ चलो देखते हैं इस साइज ऑफ कोलाइडल पार्टिकल्स कल ही हमने डिस्केस किया था कि कोलाइड का साइज क्या होता है कोलाइडल पार्टिकल्स का साइज कोलाइडल पार्टिकल्स का साइज होता है 1 nm to 1000 nm तो 1 nm माने क्या 10 to the power minus 9 m, कल बताया थे हम 1000 to 10 to the power minus 9 m का मतलब क्या होगा 10 to the power minus 6 m, so C option यहाँ पर correct हो जाएगा हाँ राज थोड़ा सा answer late आ रहा है तुम लोगों का शहएद, तो मैं confused हो जा रहा हूँ कि question मैंने खोला, B option सही है C बता रहे हो, तो उसमें थोड़ा सा गुसा भी आता है कि इतना सारा कराने के बाद इतने easy-easy question का तुम लोग answer गलत दो, चलो ठीक है इस question का answer बताओ तुम लोग क्या होगा, which of the following molecules is most suitable to disperse benzene in water which of the following molecules is most suitable to disperse benzene in water वांसा हो गवाओ तो यहाँ पर यह होगा, C option होगा, ठीक है, क्योंकि यह least polar है यहाँ पर, जो least polar होगा, वो benzene को disperse करने के लिए क्या होगा, सबसे अच्छा होगा, ठीक है, तो C option यहाँ पर correct होगा, हाँ, least polar काहेंगे, least polar, a catalyst, changes the equilibrium constant, no, lowers the activation energy, yes, increases the forward air backward at different speed, no, follow same mechanism for the reaction, no, certain changes, ठीक है, तो लोवर्स the activation energy, B option correct होगा, B option will be the correct one, मैंने बताया था कि equilibrium constant of any reaction, equilibrium constant of any reaction, reaction is affected only by temperature, यह चीज़ी याद रखियेगा, आप लोग, भी आप लोगों कोई wavebook ना बनाने पाए, ठीक है, equilibrium constant, केवल और केवल temperature से होता है, चाहे catalyst डाल दो, चाहे जो डाल दो, ठीक है, activation energy बदल जाएगी, rate बदल जाएगर, equilibrium constant नहीं बतलेगा, समझे, leach 88 principle, equilibrium shift हो जाएगा, लेकिन value क्या रहेगी, वही रहेगी, कह रहा है कि, which of the following is a lyophobic colloidal solution, ठीक है, तो lyophobic colloidal solution, अब जैसे starch protein है, यह क्या है, lyophilic है, protein, lyophilic है, polymer वाला solution, यह भी lyophilic है, gold solution क्या होता है, lyophobic होता है, unstable होता है, काफी जादा यह, ठीक है, तो यह बताओ, सबको यह पता है न, कि lyophobic और lyophilic का मतलब, सब लोग पढ़के आये थे न, lyophilic का stabilization कैसे होता है, excessive solvation से होता है, और lyophilic का कैसे होता है, charge के through होता है, तो इसलिए जादा unstable होते है, यह differences सबको पता है न, जित्ते भी जो है, तुमारे metallic sols होंगे, वो सबके सब lyophobic होते हैं, ठीक है, तो gold sol यहाँ पर lyophobic हो जाएगा, चलो, अच्छी बात है, पता है तो, ठीक है, बढ़ते हैं आगे, next problem, यह question देखो, अच्छा है, यह तो मैं यह एक बार बता दे रहाँ बढ़ियां से, ठीक है, थोड़ा सा lengthy question है, numerical type का है, ठीक है, केरा, the density of gold is, gold is 19 gram per centimetre cube, if 1.9 into 10 to the power minus 4 gram of gold is dispersed, in 1 liter of water, to give a cell having spherical gold particles of radius 10 nanometer, than the number of gold particles per millimetre cube, ठीक है, per millimetre cube of the cell will be, तो भाई, हमको क्या करना होगा, हमको सबसे पहले यह निकालना होगा, कि gold का total volume कितना है, total gold का volume कितना है, ठीक है, और एक gold particle का volume कितना होता है, ठीक है, एक gold particle का volume कितना होता है, तो उससे हमको क्या पता चल जाएगा number of gold particles पता चल जाएगा एक लीटर के अंदर तो एक लीटर के अंदर तुमको अगर number of gold particles पता है तो आप 1 mm3 के अंदर gold particles निकाल सकते हो कि नहीं निकाल सकते हो So let me calculate यार राज हमको answer नहीं याद है ना एंसर याद नहीं है, इसका एक बार calculate करके देखना पड़ेगा. Numericals के answer actually याद नहीं रहते है, ठीक है, देख लेते हैं. Density of gold is 19 gram per centimeter cube. ठीक है, और mass दिया हुआ है कितना, 1.9 into 10 to the power minus 4 gram. So, इसलिए total volume of gold कितना हो जाएगा? ठीक है, total volume of gold कितना हो जाएगा? Mass by density होता है, m is equal to v into d, तो mass by density हो जाएगा. So, 19 divided by, 19 divided by 1.9 into 10 to the power minus 4, यह ना? So, यह आजाएगा 10 to the power 5 centimeter cube. 10 to the power 5 centimeter cube. ठीक है, mass of gold by density of gold. अच्छा, mass m by d होगा ना, यह उल्टा हो गया. देख लेते करके, तरीका तो सही है, मास 1.9 into 10 to the power minus 4, ग्राम और यह है 19, तो इतने centimeter cube आएगा, तो यह आजाएगा अपना कितना? यह आजाएगा लगवा लभग, यहाँ से देख जाएगा 10 times जाएगा 10 times जाएगा, तो यह 10 to the power minus 3 हो जाना चाहिए. 10 to the power minus 5 हो जाना चाहिए. 10 to the power minus 5 centimeter cube आगया है, टोटल वल्यूम, capital V, ठीक है, वल्यूम आफ, वल्यूम आफ, वल्यूम आफ, वन गोल्ड, वल्यूम आफ, वन गोल्ड पाल्टिकल, ठीक है, रेडियस कितना हो तब 4 by 3 pi r cube, यह ना, centimeter cube में रखने कोशिश करेंगे, 4 by 3, 22 by 7, इंटू, आर, आर दिया ह हुआ है, 10 nanometer, 10 nanometer का मतलब क्या हुआ, 10 into 10 to the power minus 9 meter, यानि कि 10 into 10 to the power minus 7 centimeter, यानि कि 10 to the power minus 6 centimeter, ठीक है, तो रेडियस हो जाएगा 10 to the power minus 6 का whole cube, तो यह आ गया 4 by 3 into 22 by 7 into 10 to the power minus 18 centimeter cube, इसलिए number of gold particles कितना हो जाएगा, 10 to the power minus 10 to the power minus 7 into 10 to the power minus 18, इतने आ जाएगे, ठीक है, तो यह 1 liter में आया है, ठीक है, तो इसको जड़ा calculate कर लेना, 10 to the power minus 18, यह 3 by 4 हो जाएगा, यह 7 by 22 हो जाएगा, यह जाएगा, यह जाएगा, 10 to the power minus 18 उपर जाएगा, 10 to the power minus 18 उपर जाएगा, यह इतना आ रहा है, यह इतना आ रहा है, टेकुलोट करने पर, अब यह करने पर आ रहा है, 3 x 4 x 7 x 22, 3 x 23, 238 x 10 to the power 13, यह आ रहा है 1 liter में, और 1 liter is equal to क्या होता है? 1 liter, 10 to the power minus 3 meter cube होता है, एक meter में कितने millimeter होता है? 10 to the power minus 3 milli, 10 to the power 3 millimeters होते हैं, तो यह हो जाएगा 10 to the power 9, 10 to the power 9 होगा, तो यह आ जाएगा 10 to the power 9, और 10 to the power 6, 10 to the power 6 millimeter cube में है, 2.38 x 10 to the power 12, So, 1 millimeter cube में कितने हो जाएगे? 2.38 x 10 to the power 6, बिल्कुल, D option correct होगा, D option correct होगा, कैसे calculate किया? सब को समझा गया यह सवाल, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है? इस सवाल के किसी भी point पे कोई दिक्कत तो नहीं है ना, किसी को? यह कैसे solve किया गया, सब को समझा आया, yes or no? D answer आएगा, हाँ, D answer आएगा, कैसे आएगा, सब को समझा आया ना, पहले जो amount दिया हुआ है, उससे मैंने क्या किया? gold का total volume निकाल लिया, gold के radius से क्या किया? gold का 1 particle का volume निकाल लिया, तो उससे क्या आगया? number of gold particles आ गये, लेकिन ये जो number of gold particles थे ये कितने में थे? एक liter के अंदर थे, तो एक liter के अंदर इतने gold particles हैँ, तो एक millimeter cube के अंदर हमारे gold particles आ रहे हैंगे ना, So, यह easy था, बस थोड़ा सा साउधानी रखनी थी किस चीज के लिए, हमको calculation के लिए, और कोई दिकत नहीं थी, okay, बढ़ते आगे, which of the following electrolyte will have maximum flocculation value for FeOH3, ठीक है, so FeOH3 की अगर हम बात करें, hydroxide sol, sol is a positive sol, ठीक है, means, it will get coagulated by NIN, ठीक है, ठीक है, it will be coagulated by NIN, ठीक है, NIN with highest charge density will be the most powerful coagulating agent and coagulating power is inversely proportional to coagulation value, ठीक है, ठीक है, तो यहाँ जो हमको दिये हुए चीजे हैं, जो informations दिये हुए हैं, NaCl में कौन है, chloride है, है न, Na2S में कौन है, S2- है, NH3, NH4-3, PO4 में कौन है, PO4-3- है, ठीक है, और K2SO4 में कौन है, K2SO4 में, sulphate है, तो यहाँ पर, it is the most powerful, most powerful, और this one is least powerful, ठीक है, अब पूछा के है सवाल में, we'll have the maximum flocculation value, maximum flocculation value का मतलब हुआ, least powerful, so who is least powerful with respect to ferric hydroxide, NaCl सबसे least powerful होगा, NaCl least powerful होगा, तो इसका सबसे कम value लगेगा, तो यहाँ पर हमारा A option correct होजाएगा, सबको समझ हा गया होगा, बढ़ते हैं अगले प्रश्म की तरफ, कह रहा है, which of the following ions will have the minimum coagulating value for the sol obtained by adding FeCl3 solution to slight excess of NaOH, तो देखो यहाँ हमको क्या मिलेगा, when, when FeCl3 is added to NaOH, FeOH thrice will form, ठीक है, पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, due to excess of NaOH, OH, OH minus ions, will get adsorbed, will get adsorbed on FeOH thrice, क्या बताया थे हम प्रिफरेंशियल एड्सॉप्शन न, due to preferential, adsorption, employs that, negative sol will be, negative sol will be formed, तो इस case में क्या है, negative sol बन रहा अपना, अब negative sol को coagulate करने वाला कौन होता है, negative sol, negative sol, this sol, will get coagulated by, cation, जो cation सबसे तगड़ा वाला होगा, वो इसको coagulate करेगा, है ना, तो यहाँ पर कौन सबसे powerful cation हो रहा है, यह देखो Fe3+, Al3+, sulfate है, यह तो cancel कर दो, यह तो होंगे नहीं, अब इसमें least पूछा है, क्या पूछा है, minimum coagulation value, minimum coagulation value, so minimum coagulation value का मतलब क्या होता है, most powerful, most powerful coagulating agent, so highest charge density किसकी, aluminium has higher charge density, higher charge density, due to smaller size, इसका मतलब क्या हुआ, more powerful, less coagulation value, इस question के हिसाब से, हमारा क्या answer करेक्ट हो जाएगा, D option करेक्ट हो जाएगा, तो देखो, दोनो answer, अभी जो पिछला question किया हमने, और अभी वाला question किया, यह हमको बताता है, कि हमको कितना attentive रहना है, question कठिन नहीं पूछे जाते है, आप भी attentive नहीं रह पाते हो, examination hall में, अब बहुत लोग यहां minimum coagulation value में, वो करके चले आएगे, कौन minimum coagulate करेगा, कोई C मार के चला आएगा, कोई जाएगा कि क्या है, कौन सा sol बन रहा है, बहुत लोग sulfate मार के चले आएगे, कि भाई यह एनाएन तो एक ही दिख रहा है, और hydroxide बनता है, तो hydroxide तो हम पढ़े positive होता है, hydroxide positive होता है, लेकिन in this case, this hydroxide will result into a negative solve, ठीक है, तो बहुत ध्यान से question को देखना है, आई बात समझ में मेरी, सहमत हो सभी लोग, अभी यह एजी लग रहा है, यह examination में बहुत लोग गलत करके आएंगे, और यही सोचके कि फेरिक हाइड्रोकसाइड है, यह positive solve है, यह सोचके sulphate मार के चले आएंगे बहुत लोग, तो sulphate नहीं मारना था, क्या मारना था यहाँ पर, aluminium 3+, बढ़ते हैं अंगले क्वेशिन के बहुत, सभी लोग एकदाम clear, आज यह आखरी है surface chemistry का, अब देखो कह रहा है, preparation of lyophobic salts by chemical methods involved, तो मैंने बोला था, कि for chemical methods, for chemical methods, refer to, NCRT, हम बोले थे न, NCRT में इसके preparation methods को देखो, तो जिसने NCRT उठाई होगी, बात माना होगा, उसको महाँ double decomposition भी दिख जाएगा, oxidation reduction भी दिख जाएगा, hydrolysis भी दिख जाएगा, यानि कि यह सारे methods, chemical methods से हम lyophobic salts all को prepare कर सकते हैं, D option will be the correct one, D option will be the correct one, ओके, सो कोई नहीं गलती हुई है, तो यहां गलती हो जाएगा, है न, परिक्षा हाल में, examination देने जा रहे हो, वहाँ गलती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यहां मैं कोई तुमको number नहीं दे रहा हूँ, और उसको कोई एक बार rectify कर जेता है न, तो आप जिंदगी में वो गलती नहीं करते हो, ठीक है, तो इट्स गुड आप यहां गलती कर रहा हो, कोई बात नहीं, वहां गलती मत करना, बढ़ते आगे, देखो, फिर से, देखो, यह जो सवाल होते हैं न, यह जोर का जटका धीरे वाले होते हैं, ठीक है, लगते, देखो, easy है, है न, hardy soldier rule पर पूछा हुआ है, लेकिन छोटी सी चीज में आप लोग गलती करके चले आते हैं, तो आओ देखते हैं, यह सवाल बहुत प्यारा है, सब लोग सुन रहा होना है यार, बेरी बात, कि खाली दो ही लोग अटेंडने क्लास में, मेरी क्लास में अटेंडन से थी कम क्यों रहती, मुझे समझ नहीं आता है यार, या गाना सुनाओं मैं जोक सुनाओं बताओ, जिससे ज़्यादा लोग आए, पढ़ाने की बजाए मैं जोक सुनाना शुरू कर देता हूं, गाना सुनाना शुरू कर देता हूं, चुठूले सुनाना शुरू कर देता हूं, पढ़ाई की बाद बाद में कर लेंगे देखा जाए A colloidal solution is subjected to an electrical field The particles move towards a node Means Means The particles are moving Towards positive charge Normally end node का मतलब क्या होता Positive charge ही तो होता है तो अगर यह वहाँ पर move कर रहे है इसका मतलब The colloid is Negative sol If the colloid is negative sol It will get coagulated By cation तो power के हिसाब से देखना है तो power सबसे जादा किस की होगी Aluminium 3 plus की होगी फिर barium 2 plus की होगी C option Will be the correct answer ठीक है बढ़ते हैं आगे अब देखो यही चीज फिर से उसी तरीके का question है Under the influence Under the influence of an electric field The particles in a sol Migrate towards the cathode So, if the particles are moving towards the cathode The particles are moving towards Cathode Means Towards negative terminal It means The colloids are positively charged It means They will Get Coagulated by They will get coagulated by anions Please बस अब ध्यान रखना कि यहां पर क्या पूछा है किस चीज का order पूछा है पिछले question में order पूछा था Coagulation power का यहां Coagulation value का पूछा हुआ और हमने बताया आप लोगों को फिर से बता रहे है Coagulation values are inversely proportional to Coagulation power है ना तो सबसे अब फॉस्पेट है सबसे कम Coagulation power इसकी होगी तो highest Coagulation value होगी A option correct हो जाएगा chloride है sulfate है और phosphate है है ना So A option हाँ हाँ बिल्कुल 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 यहाँ A option correct हो जाएगा I hope सबको समझाया होगा बढ़ते हैं अगले question की तरफ देखो कल एक बात हमने और की थी gold number की क्या करा है कि gold numbers of protective collides ABCR ABCDR ABCD ABCD इनके gold numbers दिये हुए gold number किते दिये हुए एक का वहिया 0.5 दिया हुआ है एक का 0.01 दिया हुआ है एक का 0.1 दिया हुआ है और एक का 0.005 दिया हुआ है तो gold number represent किस चीज को करता है एक बार revise करा देता हूँ मैं gold number represents the protecting power और जो protecting power होती है protecting powers are inversely proportional to gold number जितना कम gold number रहेगा protecting power उतनी हाई होगी so power की बात कर रहा है ठीक है तो power की बात देखना यहाँ पे gold number का power power से represent करना है तो power किसका सबसे तगड़ा होगा जिसका gold number सबसे कम होगा so least gold number किसका है इसका है so यानि कि D की power सबसे जादा होगी दूसरे number पे कौन है यह है second number पे यह first power second power किसकी होगी B की होगी तीसरे number पे कौन है C है so C होगा और सबसे जादा gold number अगर देखा जाए तो A का दिया हुआ है सो इसकी पावर सबसे कम होगी, so the correct order, increasing order क्या हो जागा, A, C, B, D, A, C, B, D, और A, C, B, D आप कहां देख सकते हो, C option में, so C option correct होगा, बिल्कुर, okay, सभी लोगों को समझा रहा है, और जितना मैं करा दिया हूँ, जितना मैंने अभी तक कराया है, तुम लोग सब revise कर रहे हो न, ऐसा तो नहीं है, मोल करा के छोड़ दिया, और वो अब ऐसे पढ़ा हुआ है, एक आध हपते में, physical chemistry आपकी पूरी खतम होने माली है, तो कितना हद तक आप लोगोंने revise कर लिया है, revision में भी जो मैं बता दिया हूँ, तो वो पूरा प्रॉपर कर चुके हो न, क्योंकि एक बार physical chemistry खतम होगी, दुबारा मैं नहीं चूँँगा physical chemistry, फिर मैं organic आई न और गेनिक प्याहूँगा, सब लोग अच्छे से पढ़े लिये हो न, पूरा, छोड़ना नहीं किसी चीज को, तो हर एक जो slide है, उसको strictly follow करना है आपको, ओके, बढ़ते हैं आगे, बढ़ते हैं अगले question की तरफ, कह रहा है, कि, डीजल, डीजीज, काला अजार, is caused by, तो भाईया आप लोग biology के student हो, जरा बताना इसका क्या answer, होना चाहिए, biology वालों को तो मुझसे, ज्यादा आना चाहिए, ये सारी चीज है, डीजीज, उजीज की बाते हैं, बताओ, I'm waiting for your answer, क्या होगा इसका answer, काला अजार, is caused by, किसकी वज़ा से होता है ये रोग, डॉक्टर बनोगे, इतना पता होना चाहिए ना तुम लोग को, जल्दी answer करो, जल्दी, बिल्कुल, बिल्कुल, कॉलाइडल एंटीमनी की वज़ा से, काला अजार रो होता है, ठीक है, गुड, बढ़ते हैं आँगे, which one of the following impurities, present in the कॉलाइडल solutions, cannot be removed by, electro dialysis, electro dialysis, electro dialysis क्या होता है भाई, अगर हम normal dialysis कर रहें, normal dialysis में क्या किया, ये membrane है, इसमें कॉलाइडल solution रख दिया, और इधर, DM डाल दिया, और DM को यहां से flow करा रहे है, ठीक है, इधर से जा रहा है, इधर से जा रहा है, केवल flow के थुरू हो रहा है, अगर हम यहीं पर electric plates लगा दें, तो electric plates के influence में भी, कुछ particles move करना शुरू कर देते, और वो कौन से particle होंगे, जो charge particle होंगे, so sodium chloride ions हैं यहां पर, यानि कि इसको किया जा सकता है, potassium sulfate ions हैं, इसको भी electrodialysis से किया जा सकता है, calcium chloride में भी ions हैं, इसको भी किया जा सकता है, urea क्या है, urea non electrolyte है, तो यह केवल और केवल dialysis से होगा, electrodialysis से नहीं हो पाएगा, ठीक है, या, charge is necessary for electrodialysis to be implemented, ठीक है, electrodialysis आप तभी implement कर पाऊगे, जब वहाँ पर charge at least present हो, charge नहीं present है, तो आप नहीं कर सकते हैं, तो मेरे ख्याल सही है, MCQs इतने ही थे, अब हम लोग assertion reason वाले कुछ question कर लेते हैं, assertion reason का सब को trend, पता ही होगा, दोनों सही है, चलो देख लेते हैं, दोनों सही है, तो हम क्या मारेंगे, reason भी सही है, assertion भी सही है, explanation भी सही है, तो एक, ठीक है, जिसकी colligative property राज 1 हो, जरूरी नहीं है, यह क्या बोल ले है, want of factor होता है वो, ठीक है, be specific in terms, और, one, इस, इस, क्या बोल दोगे, है न, I, want of factor, ठीक है, तो तो देखो, sky appears blue, अब वो सब टर्म तो पता ही है, यह कम मारना है, बी कमारना है, sky appears blue, हाँ भाया, आस्मान नीला होता हम, रोज देखते हैं, यानि की सही है, collidal particles of dust, scattered blue light, तो blue क्यों होता है, अब आती तो वहाँ से white light है, तो लेकिन जो dust particles हैं, वो scattering करा देते हैं, तो the sky appears blue, just because of scattering of light, so the reason given here, is also correct, so if assertion and reason, both are correct, और क्या हो, correct explanation भी हो, so क्या answer होना चाहिए, इसका A, हो सब लोग मेरे साथ ना, कि गाया हो गया हो, A हो गा, इसका सब लोग सहमत होना इस बात से, ओके, फिजिकल एबसॉप्षिन, फिजिकल एबसॉप्षिन of molecules, takes place on surface only, in this process, the bonds of the absorbed molecules, are broken, तो इसका ये कहना, फिजिकल एबसॉप्षिन, there is a difference between absorption, and adsorption, पहली दूसरी लाइन है, NCRT की, तो adsorption भाया, surface पे होता है, और absorption, surface पे भी होता है, bulk पे भी होता है, ठीक है, समझे, रुई को इंक में डाल दो, और चाक को इंक में डालो, चाक को निकाल के तोड़ो, अंदर सा फेद रहेगा, रुई को निकाल के तोड़ो, पूरा नीली हो जाएगी, तो रुई में absorption हुआ है, चाक में absorption हुआ है, तो इन physical absorption molecules of take place, अंदर साथ, नो, रॉंग, molecule gets absorbed on, molecule gets absorbed on surface, यह absorption में बल्क में जाता है, पूरा, ठीक है, और physical absorption अगर हो रहा है, फिजिकल absorption में आपको लगता है, किसी भी तरही का 9th class का बच्चा, अगर थोड़ा तेज होगा, वो भी समझ जाएगा, कि if any change is physical, no, any bonds are broken, ठीक है, bonds remain intact, only physical state gets changed, तो अगर कोई physical absorption हो रहा है, चाहे physical absorption हो रहा है, bond के ऊपर कोई भी फर्क नहीं पढ़ने वाला है, तो in this process, the bonds of the absorbed molecule are broken, no, they remain intact, so both are wrong, both are wrong, so क्या होगा, D होगा इस cancer, बढ़ते हैं आगे, क्या कह रहा है, the missile formed by sodium styrate in water has COO- groups at the surface, तो भाया, sodium styrate जो होता है, वो कुछ ऐसा होता है, CO-NA+, तो वाटर में जब इसको डालते हो, तो वाटर में जब इसको डालते हो, तो क्या होगा, यह negative वाला आएगा न, यहाँ, आयन तो अंदर घुच जाता है, तो the missile found by sodium styrate in water has COO- groups at the surface, यह, ठीक है, जो आपकी chain से जुड़ा हुआ, chain से जुड़ा हुआ जो group होता है, वही surface पे आके attach करता है, तो भाई sodium styrate में तुमारा जो COO- group है, वो हमारी non-polar tail से जुड़ा हुआ है, तो वो अगर non-polar tail से जुड़ा हुआ है, तो surface में आपके COO- ही आएगा न, surface tension of water is reduced by the addition of styrate, yes, sodium styrate डालने से, ठीक है, surface tension decrease होता है, सही बात है, लेकिन ये इस बात का कोई explanation नहीं है, ठीक है, so both the terms are correct, but they are not explaining each other properly, तो क्या होगा, B answer correct होगा, yes, ultra, both are correct, but not correct explanation of each other, समझा रहा है जब को, बढ़ते हैं आगे, aqueous gold colloidal solution is red in color, the color arises due to the scattering of light by colloidal gold particle, ठीक है, ठीक है, सब लोग question देख पा रहा है हो, सब लोगों को question समझा रहा है, तो एक बात मैं आपको बता दू, अगर मैं तुमसे कहूँ कि gold, gold नॉर्मल ही हम देखते हैं, किस color काम को दिखाए देता है, अगर कुछ पीला रंग होता है न, golden color जिसको बोलते हो, पीले जैसा ही तो होता है, लेकिन अगर हम gold का colloidal solution बनाते हैं, तो gold का colloidal solution पीला नहीं आता है, the reason behind that is, कि आप जब बल्क में ले रहे हो, ठीक है, बल्क में किसी चीज को लेते हो, ये चीज याद रखना, ये चीज याद रखना तुम लोग, कि किसी भी चीज का जो color है, हम नॉर्मली जो देखते हैं, वो aggregate का color होता है, लेकिन अगर हम colloidal solution बनाएंगे, तो color might be different, why the color might be different, because the particle size is getting changed, and if the particle size is getting changed, its interaction with the visible light will be different, and color is the resultant of what, but color is the resultant of interaction between light and matter, light and particle, particle size बढ़ाओगे, घटाओगे, color भी तुमको अलग दिखाई देगा, तो gold का colloidal solution पीला नहीं होता है, because particle size change हो जाता है, particle size change हो जाता है, red in color होता है, ये सही बात कह रहा है, ठीक है? समझ आई बात? तो gold का colloidal solution का red color हो सकता है, अरे red ही नहीं, तुम particle size change करोगे, वो violet भी हो सकता है, समझे? वो green भी हो सकता है, depending on आपने particle size क्या रखा है, क्योंकि आपका particle size अगर देखो, 1 nanometer से 1000 nanometer है, और 1 nanometer से 1000 nanometer जा रहे हो, तो तुमारी जो visible की range 400 से 800, वो बीच में पढ़ रही है, particle size घटाते बढ़ाते जाओगे, color भी change होता जाता है, so red is in visual color, तो aqueous solution of gold can be red color, red color हो सकता है, पक्की बात है, और ऐसा क्यों होगा? particle size छोटा बढ़ा करोगे, interaction होगा, scattering होगी, scattering होगी, तो इसके चलते color क्या हो जाएगा, तो गोजी साफ से दिखाई देगा, तो दोनों ही सही है, a will be the answer in this question, I hope सब लोगों को समझ आया होगा, समझ पाएं आप लोग मेरी बात को, किसी को किसी प्रकार की समझ्या, समझ आया ना, ठीक है, तो गोल्ड हमेशा पीला ही नहीं होता ना, नीला आस्मानी भी हो सकता है, लाल भी हो सकता है, depending on how you collide, गैसा बनाया हुआ है ना, बढ़ते आगे, Collidal solutions are stable, but collidal particles do not settle down, देखो, Collidal particles stable होते है ना, लेकिन उनकी जो stability होती ना, intermediate होती है, लाइक, अगर हम true solution की बात करें, सबसे ज़्यादा stable होता है, stability की terms में, है ना, सबसे ज़्यादा true solution होता है, फिर colloid होता है, और सबसे कम कौन होता है, suspension होता है, तुम देखो, दूद है, दूद जैसे होता है, दूद मालो, आज आया है ना, आज आपके घर दूद आया, तो वो colloid solution है, stable है, रात आज अभी रखोगे, रात में पी सकते हो, उसको सुबा तक हो सकता है, यूज कर सकते हो, लेकिन कल रात तक वो फट जाएगा, मतलब that milk will get coagulated, ठीक है, तो stability है, बट stability क्या है, intermediate है, वहीं अगर मैं चीनी का घोल बना के रख देता हूँ, आज बना के रखता हूँ, मैं ढख के रख देता हूँ, इवैपरेशन ना हो, एक साल बाद भी वो चीनी का घोल, चीनी का घोल ही रहेगा, अगर temperature वगरा की condition मैं सेव रखता हूँ, so this much stability is there, और पानी में मिट्टी डाल दूँ, अभी के अभी अलग दिख्राई देने लगेगा मुझे DPDM, तो stability is very less, so collidal solution stable होते हैं, और instantly settle down नहीं होते, उसके पीछे reason होता है, आप लोगों को brownian motion बताया गया होगा, भाई, particle size तो collide में जादा है, अगर true solution के comparison में देखा जाए, तो यह जादा है, लेकिन they are in random motions, they are in random motions, तो एक बैठने जा रहा है तब तक इसको आगे टकर मार दिया, यह बैठने जा रहा है तब तक यह इसको टकर मार दिया, तो इस तरीके से इनकी जो stability रहती है, वो थोड़ी देर तक maintain रहती है, ठीक है, बट जैसे जैसे इन particles की, कि यह कहलो कि क्या बोलते हैं उसको, kinetic energy घटती जाती है, Brownian motion का वो कम होता जाता है, तो यह जो है settle हो जाते है, तो यह stable तब तक रहते हैं, जब तक Brownian motion is under the roll, ठीक है, तो Brownian motion movement counters the forces of gravity actively on colloidal particles, exactly, this is the reason कि colloidal solutions are stable for some time, है ना, so stability के पीछे, तो आपसे कभी भी पूछा जाए, कि what is the reason behind stability of colloidal solution, so the reason behind stability of colloidal solution is the collision between dispersed phase particle due to Brownian motion, so here A must be the answer, A must be the answer, ठीक है, पनीर खाओ, छेना खाओ, जो खाना खाओ, ठीक है, पहले यह question कर लो, चलो भया, क्या है अगला, अगर याद हो, नहीं याद हो, तो मैं बता दे रहा हूँ, temperature profile diagram, एक extra, यह मैं अलग से बता रहा हूँ, ठीक है, temperature diagram, temperature profile diagram, for physis option, अगर याद हो, नहीं याद हो, तो मैं बता दे रहा हूँ, यह जैसे temperature बढ़ा हो, फिजी जॉप्शन कम होता जाता है, ठीक है, फिजी जॉप्शन कम होता जाता है, और फ़र केमी जॉप्शन, देखो, क्या होता है, फिजी जॉप्शन में, फिजी जॉप्शन में कोई केमिकल बॉंड बनना नहीं है, तो सब कुछ डिपेंड करता है, इंटरक्शन, वांडरवाल इंटरक्शन पर, और वांडरवाल इंटरक्शन जैसे जैसे temperature बढ़ा होगे, कम होता जाएगा, तो आप देखो, ग्राफ ऐसा आता है, यह गड़ता जाता है, लेकिन केमिज ओप्शन तब होता है, जब आपका जो एड्जॉर्बेट और एड्जॉर्बेंट मॉलिक्यूल होते हैं, वो आपस में एक केमिकल बॉंड बनाते हैं, ठीक है, यह दैट इस केमिज ओप्शन, तो यार बॉंड बनने के लिए एक specific condition ज़रूरी है, फेवर कर रहा है increase in temperature, एक बार बॉंड बन गया, बॉंड बनने के बाद आप क्या कर रहे हो, आप अगर उस बॉंड को temperature और दो गए, तो वो टूटेगा ना यार, वो टूटेगा, तो टूटेगा तो फिर इसके बाद, अब अगर temperature तुम बढ़ाते हो, तो वो decrease करता है, तो chemise option में पहले increase होता है, फिर क्या होता है, decrease होता है, यानि कि यह सही कह रहा है, assertion is correct, अब दूसरा कह रहा है, कि heat keeps on providing more and more activation energy, ठीक है, तो heat से क्या है, heat इसको activation energy, जो minimum energy required है, heat वो देती है, ठीक है, तो heat ने तो, यह करेक्ट रीजन नहीं है, यह करेक्ट रीजन नहीं है, यह तरहा से controversial लग रहा है, एक सेगंट, क्या है, क्या कह रहा है, कि heat keeps on providing more and more activation energy, एक केमिकल बॉंड बनने के लिए, पर्टिकुलर activation energy चाहिए होती है, तो activation energy नहीं, term use करना ही यह सही रही है, यानि कि यह wrong है, ठीक है, तो C होना यहाँ पर ज्यादा appropriate मुझे लग रहा है, C option must be correct, ठीक है, C option must be correct, अरे, राज collision तो तब बढ़ेगा नहीं और जब वो free होगा, ठीक है, यहाँ तो जाए देखो, यह surface पर क्या कर चुका है, bond बन चुका है, collision का chance ही नहीं बन रहा है, ठीक है, तो यह C होगा, यह activation energy term यहाँ यूज करना नहीं चाहिए था, बढ़ते आगे, करा, अब catalyst does not iter the equilibrium constant of a reaction, yes, यह तो सही है, activation, यह क्या बोलते है हमारा जो, इसको क्या बोलते हैं आगे, हाँ, catalyst, catalyst केवल और केवल क्या करता है, catalyst केवल और केवल, आपकी activation energy को change करता है, ठीक है, equilibrium constant पर किसी भी तरीके का कोई impact नहीं डालता है, को change कर रहा है, equilibrium constant पर को impact नहीं डाला था, यानि कि सही है है, यह तो करेक्ट है, यह ने बोला भी का, यह तो केवल टेपरेचर पर, the catalyst form a complex with the reactant, and provides the alternate path with the lower energy of activation for the reaction, the forward and backward reaction are affected to the same extent, exactly, exactly, ठीक है, so that is the reason, when forward and backward reaction are affected by the same extent, तो kc value तो change नहीं होगा न, so यानि कि यह assertion भी correct है, reason भी correct है, correct explanation भी है, so a must be the correct answer, a must be the correct answer, बढ़ते हैं, अगले question की तरफ, यह क्या भाया, यह क्या है, next question देखिए, करा, the relation, the relation, x by m is equal to kp to the power 1 by n, is known as friendly kai adsorption isotherm, where x is the mass of gas adsorbed by m grams of adsorbate, ठीक है, p is the equilibrium pressure, k and n are constant for given system and temperature, सही बात बोल रहा है नहीं बोल रहा है, assertion correct है या नहीं correct है, बताए भाया, assertion correct है या नहीं correct है, अमने कल बोला भी था, आप लोगों को यह friendly वगएरा एक बार, मदब सारी चीजें इस class में आने से पहले एक बार पढ़ के आनी चाहिए, या ना क्योंकि question discussion करते हैं, तो बिल्कुल सही है यार, friendly adsorption आइस सो थम में, इन सारी चीजों का मतलब तो यही होता है ना, यह कुछ और होता है, यही होता है ना, या नि कि assertion is correct, assertion is correct, कर रहा है कि when several substances have same value of 1 by n, यह ना, तो हमने कल क्या पढ़ा था, हमने कल क्या पढ़ा था, कि in their graph, if 1 by n is same, if 1 by n is same, the isotherms will be parallel to each other, समझेव यह, यह क्या हो जाएंगे, parallel हो जाएंगे, and two parallel lines never meet, कभी मिलती हैं, नदी के दो किनारे कभी एक दूसरे से मिलते हैं, नहीं मिलते, ठीक है, तो यह भी कभी नहीं मिलेंगे, यह reason गलत बात बोला है, ठीक है, reason गलत बात बोला है, तो अगर assertion correct है, और reason wrong है, तो हम क्या option mark करके आते हैं, हमारा marking क्या होता है answer का, means, for this, C will be the correct, C will be the correct, अब लोग समझ गए, बढ़ते हैं, आगे question कीता है, the enthalpy of physis option is greater than chemis option, यह गलत बोल दिया, ठीक है, enthalpy of adsorption, enthalpy of adsorption, कि अगर हम बात करें, तो physis option, physis option, in general, 20 to 40 kJ per mole होता है, ठीक है, और chemis option, क्या होता है, 80 to 240 kJ per mole के आसपास होता है, तो value से ही यह बात clear है, कि physis option में कम होगा, यह तो बात गलत बोल दिया, molecules of adsorbate and adsorbent, held by wonder wall forces in physis option, and by chemical bonds in chemis option, molecules of adsorbate and adsorbent, held by wonder wall forces in physis option, तो यह तो सही बात लग रही है, ठीक है, physis option में क्या होता है, ठीक है, assertion तो wrong है, reason correct है, तो इसके लिए तो generally e होता है, e होता है, जो कि अब वैसे पूछा नहीं जाता, generally, ठीक है, तो यहाँ मेरे ख्याल से, 2016 सत्रम पूछा गया, तो DE मार्क कर कहना चाहिए, वैसे यह सही बोल रहा है, reason is correct, reason is correct, physis option में क्या होता है, physis option में तो यार वही होता है, wonder wall forces होते है, और chemis option में क्या होता है, chemical bonds होते है, तो बेरे ख्याल से question उल्टा, पुछना चाहरा होगा, वो बोलना चाहरा होगा, कि wonder wall forces in chemical bonds, assertion wrong, assertion wrong हो, तो DE आता है, ठीक है, अब आजकल नया change कर दिया होगा, पहले क्या होता था, अगर assertion गलत होता था, reason सही होता था, तो E mark कर क्या आते थे, वैसे generally, ठीक है, यह दर्शन गलत है, reason सही है, ठीक है, तो हाँ हाँ वही बता रहा हूँ, कि E option बहुत पहले आता था, ठीक है, अब मैंने नया वाला इसका नहीं देखा, कि क्या curriculum था, तो इसके हिसाब से DE होना चाहिए, लेकिन पहले E होता था, ठीक है, E option भी दिया जाता था, आप राज तुम पुराने lectures मेरे उठा के देखना, ठीक है, उसमें मैंने कराया E, जो 2000, 2000, 2001 के आसपास जो सवाल आते थे, उसमें E भी होता था, ठीक है, चाहिए कोई previous year किताब उठा के देख लेना, महां भी दिया हो गाई, तो मैं बता रहा हूँ, ठीक है, तो अभी के curriculum के साफ से D होना चाहिए, लेकिन actually E भी लिख सकते है, क्योंकि E अधर्शन, रॉंग है, रीजन, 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 करेक्ट है, ओके, तो ठीक है, तो इसी के साथ हम लोगों ने खतम कर दिया क्या, surface chemistry, मेरे ख्याल से surface chemistry में किसी कोई दिक्कत हुई नहीं होगी, होनी भी नहीं चाहिए, So, thank you for watching this lecture, है ना, I hope all of you liked this amazing lectures, ठीक है, और if you are liking these lectures, प्लीज, इसको YouTube पे भी like करो, है ना, share करो, कमेंट करो, और प्लीज, मेरा code SHUBH, use करके, plus subscription ज़रूर ले लो, ठीक है, so that ये सारे lectures continue रह सकें, और जित्ते भी लोगों ने, अभी lecture पहली बार देखा है, वो इसका PDF जाके, टेलिग्राम लिंक पे डाउनलोड कर सकते हैं, टेलिग्राम लिंक आपको description box में मिल जाएगी, और description box में ये एक feedback form भी दिया होगा, तो आप लोग अगर उस feedback form को follow करेंगे, भरेंगे, तो अच्छा लगेगा, तो please go for that feedback form, और ये मेरा code जरूर यार, जित्ता जादा से जादा शेयर कर सकते हो, ठीक है, वो जरूर शेयर कर दो, अब अगला हम time table बता देते हैं, कि आप आगे हमको क्या क्या करना है, तो आज ही, आज की ही class में, today 7 p.m. to 8 p.m. 7 p.m. to 8 p.m. आज हम लोग let's crack meet UG पे जो हमारी class होती है, solution and colligative property की, ठीक है, solution and colligative property की, अल्ट्रा एक तुम्हें वो आइंस्टीन का पड़ा होगा सिध्धान्त, आइंस्टीन की एक theory थी, कि अगर तुम एक खूरत लड़की के बगल में बैठे हुए हो, तो time cup बीच जाएगा, पता ही नहीं चलागा, है ना, समझाई बात, तो आज हम लोग 7 से 8 बजे वाली जो class होगी, 7 से 8 बजे वाली class में हम लोग क्या करेंगे, qualitative properties में delta tb और delta tf का discussion करेंगे, ठीक है, इसके theoretical aspects को discuss करेंगे, और उसके साथ ही साथ क्या और करेंगे, numerical करेंगे, ठीक है, और उसके बाद, जो next हम लोग का quest class होगा, next quest class में, वहाँ हम लोग, वहाँ हम लोग क्या करेंगे, वहाँ हम लोग electrochemistry स्टार्ट करेंगे, electrochemistry स्टार्ट कर खतम कर गेते हैं, electrochemistry part 1 कराऊंगा, मैं अगले quest class में, ठीक है, और जुलाई से मैंने बताई दिया है, जुलाई से हम लोग 2 quest करेंगे, ठीक है, 2 quest classes करेंगे, ताकि जल्दी से जल्दी ये quest वाला, से ले मैं हम लोग खतम कर सकें, ठीक है, जुलाई से ही, हम लोग special class में, special class में, पेपर analysis भी करेंगे, NEET का, पेपर analysis भी होगा, ठीक है, so please stay tuned to my channel, stay tuned to my classes, जितना ज्यादा से ज्यादा attend कर सकते हो, attend करो, इन lectures को share कर दो, ठीक है, चैकि views पढ़ेंगे, तभी हम क्या कर सकते हैं, आगे और भी lectures को continue कर सकते हैं, ठीक है, तो please help, आप लोग की यही छोटी सी help चाहिए थी, इसको ज्यादा से ज्यादा like और share कर दीजिए, comments कर सकते हैं, comments कर दीजिए, और ये code भाई, जरूर ज्यादा से ज्यादा आप लोग जितना share कर सकते हैं, share कीजिए, अगर आपने plus subscription नहीं लिया, तो आप please plus subscription, तुम क्या कह रहे हो? Is everything fine? चलो कोई नहीं, ठीक है, तो आप लोग ब्लीज जाके, ये क्या बोलते हैं, ये PDF को download कर लीजे, Telegram link description box में दी हुई है, ठीक है, और मेरा वही कहना है फिर से, कि theory से जादा आप लोग questions पे focus किया कीजे, ठीक है, theory एक दो बार पढ़के, जितना question करोगे, concept उतना ही clear होगा, ठीक है, so focus more and more on questions, so let's see you everyone, in the class of 7 p.m. to 8 p.m., और आज हम लोग elevation in boiling point, and depression in freezing point से related questions करेंगे, उसका किस तरीके से, क्यों elevation ही आता है, क्यों depression ही आता है, ठीक है, depression in freezing point क्यों बोलते है, alienation in freezing point क्यों नहीं बोल देते हैं, तो ये सारी चीज़ों को discuss करेंगे, साम 7 बजे से 8 बजे वेली class में, और प्लीज मैक्सिमम लोग रहिए, और राज वहाँ पर आप लोगों को बहस करने की ज़रुवत नहीं रहती, ठीक है, ठीक है, अच्छे से एक डॉक्टर पनिये, ठीक है, मिलते हैं शाम की class में,